नमस्कार दोस्तों, YT Manojkumar की एक फ्रेश एपिसोड में आप सबको स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की इस टॉपिक में हम बात करेंगे रूस और Pakistan के बारे में, साथ साथ चाइना और अमेरिका के बारे में। देखिए फ्रेंड्स, जो टाइटल आपने फाइंड आउट यहाँ पे किए हैं, रूस ने Pakistan के ऊपर भरोसा नहीं जताया, इसके पीछे क्या रीजन है वो सारा डिटेल आज के इस टॉपिक में चर्चा करेंगे। साथ ही साथ यही जानेंगे कि Pakistan में चल रहा मंदी, यानी कि Pakistan की जो अर्थव्यवस्था कहीं ना कहीं धराशायी हो चुका है। यदि आप देखेंगे हर किसी का रेट बढ़ चुका है। यदि आप नॉर्मल आप आपकी रोज़मर्रा ज़िंदगी की जो नॉर्मल चीज़ आप देखेंगे, यदि आप रसोई गैस की बात करें, चाहे आप दूध की बात करें, चाहे पेट्रोल डीजल की बात करें, जो दर दाम है वो कहीं ना कहीं ज़्यादा बढ़ चुका है। नॉर्मली दूध का प्राइस 250 है वो हो चुका है। वहीं पर डीजल और प्राइस का, डीजल और पेट्रोल की यदि प्राइस में बात करूँ तो काफ़ी हद तक 2 से 3 गुना बढ़ चुका है। तो आज की जो इस टॉपिक में हम बात करेंगे, Russia ने नहीं किया Pakistan के ऊपर भरोसा, उसके पीछे क्या रीजन है। साथ ही साथ यही जानेंगे फ्रेंड्स, यदि आप देखेंगे Pakistan के ऊपर कितना कर्ज है, तो यदि आप देखेंगे यहाँ पर Pakistan पर कुल, यदि देखेंगे Pakistan के केंद्रीय bank rate State Bank of Pakistan के अनुसार Pakistan पर इस समय जीडीपी का 70% कर्ज में डूबा हुआ है, यानी कि जितना उसका जीडीपी है उससे 70% अभी जो है कर्ज में है। तो Pakistan का कुल सार्वजनिक ऋण और दैनंदिन लगभग 400.27 लाख करोड़ है। Pakistan रुपया 222 अरब डॉलर होने की अनुमान जताया जा रहा है। तो आप मान लीजिए कि जहाँ पे Pakistan की होल जीडीपी 100% यदि आप देख रहे हो, 70% आपका यहाँ पे डेप्थ यानी कि कर्ज में डूबा हुआ है, बाकी 30% में Pakistan चल रहा है। तो उस सिचुएशन में रूस क्या बाकी कोई भी देश होता वो यहाँ पर Pakistan के ऊपर भरोसा नहीं जता पाता। तो आइए आज की इस टॉपिक में जानने की कोशिश करते हैं कि आखिरकार इसके पीछे क्या रीजन है। साथ ही साथ यही जानेंगे कि आने वाला दिन में Pakistan का हाल क्या होने वाला है, क्या आने वाला दिन में Pakistan का अभी जो सिचुएशन है वो प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो सकता है, क्या आगे जाकर भारत Pakistan को मदद का हाथ बढ़ा सकता है, या यदि मैं बात करूं भारत को, भारत को यहाँ पर Pakistan को सहायता करना चाहिए। यदि बात करेंगे Pakistan की पड़ोसी या प्रिय देश, बेस्ट फ्रेंड आप बता सकते हैं चाइना, क्या यहाँ पर Pakistan को सहायता का हाथ बढ़ाएगा या रूस या अमेरिका? आइए आज की इस टॉपिक में जानने की कोशिश करते हैं। तो फ्रेंड्स, देर ना करके वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, जैसे कि मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा था, यहाँ पर Pakistan की जो अवस्था, जो सिचुएशन है, जो जीडीपी है, जो इकोनॉमिक है, काफ़ी हद तक धराशायी हो चुका है। तो वहीं पर हम बात करेंगे ऊर्जा से जूझ रहा Pakistan को रूस ने यहाँ पर बढ़ाया था सहायता का हाथ, यानी कि मदद का हाथ यहाँ पर रूस बढ़ाया है। तो रूस आखिरकार मदद करेगा तो किस प्रकार की मदद कर सकता है वो भी मैं आपको बता दूंगा। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर रूस ने Pakistan को ऑयल का ऑफर किया था नहीं, बट यहाँ पर मैं बता दूँ Pakistan ने पहले रूस के मदद का हाथ बढ़ाया और यहाँ पर Pakistan की यदि हम देश की बात करेंगे, Pakistan की तरफ से यह सहायता का हाथ बढ़ाया था कि रूस आप मतलब रूस से जो पेट्रोल और डीजल, यदि मैं क्रूड ऑयल की बात करूँ, कच्चे तेल आयात करने के लिए, तो यहाँ पर रूस जब रूस यहाँ पर चीज़ों को देखा, सोचा और समझा कि Pakistan अभी मुसीबत में है, उसको हेल्प करना चाहिए, बट उतना भी हेल्प ना करे कि जो आशा वो जता रहा है Pakistan की, जो प्राइस हो रहा है, जो अमाउंट हो रहा है यहाँ पर देने के लिए Pakistan नहीं दे पाएगा, क्योंकि Pakistan में उसके पास अभी 70% यानी कि 100% से 70% जीडीपी यहाँ पर इकोनॉमी की जो है वो कर्ज तले डूबा हुआ है। तो इस सिचुएशन में Pakistan इसको रिकवरी नहीं कर सकता है। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर रूस ने बताया कि मैं आपको एक अरब ऑयल जो है, एक अरब ऑयल जो है दे सकता हूँ।
तो Pakistan यहाँ पर एक यदि बात करेंगे कि पैसे ऑयल को रिफाइन करने के लिए तकनीक नहीं है, यानी कि यदि यहाँ पर Pakistan रूस से कच्चे ऑयल यानी कि क्रूड ऑयल आयात करता है तो उस ऑयल को रिफाइन करने के लिए, उस ऑयल को रिफाइन करके प्योरीफाई करके उसे पेट्रोल डीजल अपडेट कराने के लिए Pakistan के पास ना कोई मशीन है, ना कोई साधन है, ना तो तकनीक है। उसके लिए फिर वो दूसरे देश के ऊपर निर्भर करेगा, तो वो एक बड़े मुद्दा है, बड़े बात है यहाँ पर। तो रूस यहाँ पर Pakistan को यदि हम बात करेंगे तो कहीं ना कहीं मिश्रित ऑयल यानी कि मिश्रित ऑयल को आयात करने के लिए यानी कि <coughs> भेजने के लिए यहाँ पर <coughs> सोच रहा है। तो यहाँ पर और एक अपडेट आ रहा है कि Pakistan रूस के, यदि यहाँ पर जो अपडेट आ रहा है फ्रेंड, Pakistan रूस के बचे तेल को यहाँ पर समन्वित को लेकर विक्षोभ की कमी है। तो इसमें यहाँ पर देखिए जैसे मैं बताया कि विकास की कमी है, तो इसने इसने यहाँ पर हाल ही में Pakistan पर संदेह जताया। कौन? रूस यहाँ पर Pakistan के ऊपर संदेह जताया, जैसे मैंने आपको बताया जताया कि यहाँ पर जो तेल समन्वित का लेकर गंभीर नहीं है, तो कहीं ना कहीं दोनों देश के बीच हुई हाल ही बैठक में रूस ने Pakistan से कहा कि वो यहाँ पर जो ऑयल ले रहा है यानी जो टेस्ट के लिए पहले तेल की एक कार्गो आयात करे, इस Pakistan को यहाँ पर मिश्रित कच्चा तेल देने पर राजी हो गया है। तो इस साल अप्रैल तक Pakistan को रूस कच्चा तेल की एक कार्गो मिल जाएगा। तो इससे दोनों देश के बीच में तेल को लेकर एक बड़ा समन्वय यानी कि समन्वय यहाँ पर एक समझौता बढ़ सकता है। बट यदि हम बात करेंगे State Bank of Pakistan की और रूस की केंद्रीय बैंक इस तीन मुद्रा में तेल आयात करने के लिए भुगतान मंत्र पर विचार कर रहे हैं, तो इस चीज़ को सोचने वाली है। तो यदि आप बात करेंगे यहाँ पर जो मुद्रा की मैंने बात किया कि Pakistan यहाँ पर पैसा कैसे पेमेंट करेगा रूस को, तो Pakistan में डॉलर की भारी लगी है, तो जिसके देखते हुए Russia कच्चे तेल की भुगतान में भारी मतलब चिंतित हुआ है, भारी सूचना पत्र जताया है। तो चिंतित होने वाले की इसलिए पहले की एक विदेशी कंपनी Pakistan की रिफाइनरी को Russia के कच्चा तेल की खरीदारी पेश किया था, तो लेकिन Pakistan को यहाँ पर बैंकों ने डॉलर की कमी दिखे हुए Russia ने ऑयल की भुगतान करने के लिए मना कर दिया। तो अब यहाँ पर रूस ने डॉलर की वजह से तीन दूसरे मुद्रा में पैसा लेने के लिए सोच रहा है, यानी कि समन्वय जताया, सहमति जताया है। तो Pakistan ने अब रूसी तेल को आयात करने के लिए यहाँ पर मे बी Russia की जो ओन प्राइस है रूबल, चाइना की येन के माध्यम से, या यदि हम बात करेंगे सऊदी अरब इमारत थिरम से, ये तीन मुद्राओं बेसिस में यदि हम बात करेंगे थिरम से कर सकता है चाहे तो। यदि डॉलर बेसिस में Pakistan पे नहीं कर पा रहा है तो रूबल ईयर या थिरम के माध्यम से पेमेंट कर सकता है। यहाँ पर तीन ऑप्शन रूस ने Pakistan के पास रखा है। तो वही सिचुएशन में State Bank of Pakistan ने और रूस की केंद्रीय बैंक इस तीनों मुद्रा में तेल आयात करने के लिए भुगतान मंत्र पर विचार कर रहे हैं। तो Pakistan ने एक नई एसपीवी कंपनी बनाया है, योजना मतलब बनाने की योजना कर रहे हैं। यह कंपनी Pakistan की रिफाइन द्वारा रूस की कच्चे तेल की आयात की देखरेख करेगा और इस कंपनी पर Pakistan सरकार की अपडेट लगातार रहेगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर तो जो मैंने बता दिया, Pakistan ये भी सोच रहा है जो हम आयात करेंगे उसको देखने के लिए कंपनी Pakistan बना रहा है। तो यहाँ पर और एक अपडेट आ रहा है कि यूक्रेन पर रूस जो है हमले दाग रहा है। यदि यूक्रेन के पर यहाँ पर रूस जो है हमले, एक साल आप बात कर रहे हो कि काफ़ी दिनों से लंबे समय से कहीं ना कहीं वार चल रहा है, तो रूस यहाँ पर Russia की जो ऑयल प्राइस है उस प्राइस के ऊपर पश्चिमी देशों ने काफ़ी तक प्राइसिंग का कैप लगाया था कि इसी कैप के अंदर आपको ऑयल इंपोर्ट एक्सपोर्ट के बारे में अपडेट किया। तो दिसंबर की शुरुआत में कहीं ना कहीं पश्चिमी देश ने ये तय किया था कि समुद्र के रास्ते निर्यात किया जाने वाले रूस तेल की कीमत 60 अरब डॉलर से अधिक हो जाएगा। तो इसी चीज़ को देखते हुए Pakistan इस प्राइस के आधार पर रूस से कच्चे तेल या कच्चे ऑयल की खरीदारी करने के लिए सोचा था। तो अमेरिका Pakistan इस फैसले पर राजी भी था, लेकिन रूस ने इसको इनकार कर दिया। रूस की राष्ट्रपति पुतिन ने ये प्राइस कैप की घोषणा के बाद तय किया था कि वो उन देशों को रूसी ऑयल आयात करेंगे जो कि प्राइस कैप के अधीन रहेगा और ऑयल आयात करने के लिए चाहते हैं। अब आगे जाकर ये Pakistan और रूस के बीच तेल आयात तो अभी खुल गया है, बट आगे जाकर ये हम देख सकते हैं कि आखिरकार Pakistan पेमेंट कैसे करेगा। साथ ही साथ यदि हम बात करेंगे अमेरिका का यहाँ पर क्या व्यू रहेगा, क्या ओपिनियन रहेगा, वो तो समय ही बताएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो इस चीज़ को कहीं ना कहीं आपको देखना पड़ेगा। बाकी डिटेल मैंने आप लोगों के साथ शेयर कर चुका हूँ। ऐसे तमाम अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you.